Hello student, welcome to Unite classes. हमने पिछले वीडियो लेक्चर में एक्सरसाइज 4.1 का Question 1 का Question 1 से 4 किया था। अब हम करेंगे Question 5 से 8। तो क्या Question है, check whether the following are Quadratic Equation. तो चेक करेंगे हम। तो इसके लिए कंडीशन मैंने स्टार्टिंग में ही बताई थी, क्या है, a x square plus b x plus c equal to zero, ये कंडीशन है। आया समझ में? और दूसरा क्या है कि यहाँ पे a not equal to zero होना चाहिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं। फिफ्थ Question क्या है हमारे पास, two x minus one into x minus three equal to x plus four, sorry x plus five into x minus one. तो क्या करेंगे, सबसे पहले टू एक्स लिखेंगे, उसके बाद ये पूरे नम-, पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करेंगे हम, उसके बाद माइनस वन लिखेंगे और पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करेंगे। सेम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो ये फर्स्ट टर्म क्या है, एक्स पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई मतलब एक्स माइनस वन, यहाँ पे प्लस फाइव और पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई मतलब क्या, एक्स माइनस वन। आया समझ में? अब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो two x into x square, क्या टू एक्स इंटू एक्स, तो क्या मिलेगा टू एक्स स्क्वायर, क्या मिलेगा टू एक्स स्क्वायर। अब टू एक्स इंटू थ्री तो क्या होगा सिक्स एक्स होगा और प्लस माइनस क्या होगा माइनस। आया समझ में? अब माइनस वन इंटू एक्स क्या होगा minus x, minus one into three तो वन इंटू थ्री क्या होगा थ्री, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, तो क्या मिलेगा प्लस थ्री। अब एक्स इंटू एक्स क्या होगा x square, x into minus one तो क्या होगा minus x, plus five into x क्या होगा five x, plus five into minus one तो क्या होगा माइनस फाइव। आया समझ में आपको? अब इस, इसको सब लेफ्ट हैंड साइड ले जाता हूँ तो क्या मिलेगा two x square minus six x minus x plus three. अब ये माइनस एक्स स्क्वायर होगा, ये माइनस ए प्लस होगा, ये प्लस ए माइनस होगा और ये माइनस ए वो प्लस होगा। आया समझ में आपको? अब यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो two x square minus x square क्या होगा एक्स स्क्वायर, ये सिक्स एक्स माइनस एक्स तो माइनस सेवन एक्स होगा, minus seven x plus x तो क्या होगा वापस माइनस सिक्स एक्स, या आप ऐसा भी कर सकते हो ये minus x plus x cancel, ये minus six x minus five x क्या होगा माइनस इलेवन एक्स, क्या होगा माइनस इलेवन एक्स, ये प्लस थ्री और प्लस फाइव क्या होगा plus eight equal to zero. तो आप चेक करोगे, इससे कंपेयर करोगे तो क्या होगा ये Quadratic Equation होगा। तो क्या लिखेंगे, hence given, hence given equation is Quadratic Equation. ये इक्वेशन मैं पूरा नहीं लिखता, आया समझ में? अब मैं क्या लेता हूँ, Question नंबर 6 लेता हूँ। तो क्या Question है हमारे पास, चलो अब करते हैं Question नंबर 6। तो क्या Question है हमारे पास, x square plus three x plus one Equal to x minus two whole square. तो सबसे पहले आइडेंटिटी याद होनी चाहिए, कौन सी, a minus b whole square. तो वो क्या होती है, a square minus two a b plus b square. तो ये आइडेंटिटी हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो चलो अप्लाई करते हैं। तो क्या होगा, ये left hand side as it is रखते हैं, तो x square plus three x plus one equal to x square. अब एक्स माइनस टू, तो एक ही जगह पे क्या है हमारे पास, एक्स है और बी की जगह पे टू है। तो क्या होगा, सबसे पहले x square minus two into x, तो एक्स क्या है, ए क्या है एक्स और इंटू बी, तो बी क्या है इंटू टू, ये सब मल्टीप्लिकेशन में, प्लस बी स्क्वायर, तो बी क्या है हमारे पास टू, तो टू स्क्वायर आएगा। तो क्या मिलेगा हम यहाँ पे, x square plus three x plus one equal to x square, two two जा क्या होगा फोर, तो क्या होगा minus four x plus four. आया समझ में? अब सबको मैं लेफ्ट हैंड साइड ले जाता हूँ, तो क्या मिलेगा x square plus three x plus one, और ये माइनस एक्स स्क्वायर होगा इधर, ये माइनस है इधर जाता, इधर जाके क्या होगा प्लस फोर एक्स, और ये प्लस है उधर जा, उधर जाके क्या होगा माइनस, लेफ्ट हैंड साइड जाके क्या होगा माइनस। तो क्या मिलेगा अब यहाँ पे हमको, ये plus x square minus x square cancel, ये three x plus four x क्या होगा सेवन एक्स, क्या होगा seven x plus one minus four क्या होगा minus three equal to zero. तो आप चेक करोगे किससे, a x square by comparing किससे, a x square plus b x plus c equal to zero. तो क्या मिलेगा यहाँ पे आपको ए इक्वल टू ज़ीरो। तो ये क्या है, the given equation is not quadratic. समझ में आया, क्योंकि ए इक्वल टू क्या है हमारे पास जीरो, तो क्या होगा given equation is not quadratic equation, quadratic equation आया समझ में। अब हम Question नंबर सेवन करेंगे। चलो अब, अब हम करते हैं Question नंबर सेवन। तो क्या क्वेश्चन है हमारे पास, x plus two whole cube है, तो सबसे पहले a plus b whole cube और यहाँ पे a minus b whole cube use होगा, तो उसकी आइडेंटिटी मैं लिख देता हूँ। तो क्या होता है a plus b whole cube, क्या होता है a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube. आया समझ में? अब वैसा है सेम यहाँ पे a minus b whole cube, तो कैसे याद करोगे, सबसे पहले प्लस आएगा तो plus a cube minus three a square b याद करोगे, फिर plus three a b square याद करोगे और माइनस बी क्यूब। आया समझ में? ऐसे आप याद करोगे, पहले प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर क्या आएगा माइनस। आया समझ में? अब हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं तो क्या क्वेश्चन है हमारे पास, seven question, x plus two whole cube equal to two x minus x square minus one. तो आइडेंटिटी यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो एक ही जगह, जगह पे हमारे पास क्या है एक्स है, तो क्या होगा सबसे पहले एक्स क्यूब, फिर बाद में आएगा three x square into b, तो बी क्या है हमारे पास two plus three a b square, तो ए क्या है हमारे पास एक्स और बी स्क्वायर क्या होगा two square plus b cube, तो क्या होगा वो टू क्यूब। आया समझ में आपको? अब यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे तो क्या होगा two x into x square, तो क्या मिलेगा हमको टू एक्स क्यूब। अब two x into minus one, तो वो क्या होगा टू माइनस टू एक्स, क्या होगा वो माइनस टू एक्स। कैसे किया मैंने, minus one into two x, तो क्या होगा ये माइनस माइनस, सॉरी ये माइनस प्लस क्या होगा, ये मल्टीप्लाई, माइनस प्लस क्या होगा, minus two x, one into two x, तो क्या होगा माइनस टू एक्स। आया समझ में? तो यहाँ पे हम सिंप्लीफाई करते हैं इसको, तो ये क्या होगा x cube plus three two जा क्या होगा सिक्स, तो क्या होगा six x square plus three into x, और ये टू स्क्वायर क्या होगा फोर, और फोर थ्री जा क्या होगा ट्वेल्व, तो क्या होगा प्लस ट्वेल्व एक्स, और यहाँ पे क्या होगा two cube, two into two into two क्या होगा वो एट। अब इसको मैं लेफ्ट हैंड साइड ले लेता हूँ, तो ये प्लस है, इधर जाके क्या होगा माइनस, ये माइनस है, इधर जाके क्या होगा प्लस। आया समझ में? अब हम अप्लाई करते हैं, यहाँ पे एक्स क्यूब है और यहाँ पे हम-, हमारे पास माइनस टू एक्स स्क्वायर है, तो x cube minus two x cube, तो क्या होगा वो माइनस एक्स क्यूब। ये प्लस है, ये प्लस वन, कैसे मानो आप, ये एक्स क्यूब है, ये प्लस है और ये माइनस टू एक्स क्यूब, तो क्या होगा x cube as it is, one minus two क्या होगा माइनस वन। तो ये आया समझ में। अब यहाँ पे अप्लाई करते हैं सिक्स एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर है ही नहीं, तो क्या लिखेंगे six x square as it is. यहाँ पे twelve x plus two x क्या होगा फोर्टीन एक्स, और ये plus eight equal to zero. तो आप कंपेयर करोगे इसके साथ तो हमारे पास क्या है, ये क्यूबिक इक्वेशन है, Quadratic Equation नहीं है, तो क्या लिखेंगे ये क्यूबिक इक्वेशन है। तो hence given equation is not quadratic, is not quadratic, but कौन सी है वो क्यूबिक है, तो क्या लिख देंगे बट क्यूबिक। आया समझ में? बट कौन सी है क्यूबिक इक्वेशन। आया समझ में? अब हम करते हैं Question नंबर 8। तो Question 8 क्या है हमारे पास, x cube minus four x square plus minus x plus one equal to क्या प्रूव करना है हमको, एक्स सॉरी प्रूव नहीं, इक्वल टू दिया हमको x minus two whole cube दिया है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन लिखते हैं यहाँ पे, तो क्या क्वेश्चन है x cube minus four x square minus x plus one equal to क्या दिया हमको x minus two whole cube. तो यहाँ पे हम आइडेंटिटी यूज़ करेंगे, ये आइडेंटिटी, तो चलो अप्लाई करते हैं यहाँ पे हम। तो क्या मिलेगा, इसको एज it is रखते हैं हम, तो x cube minus four x square minus x plus one equal to सबसे पहले ए, तो ए की जगह पे क्या है हमारे पास एक्स, तो क्या होगा एक्स क्यूब, अब माइनस आएगा थ्री इंटू ए स्क्वायर, मतलब क्या होगा एक्स स्क्वायर इंटू बी, तो बी क्या है हमारे पास टू प्लस प्लस है थ्री इंटू ए, तो ए की जगह पे एक्स और इंटू बी स्क्वायर, तो क्या होगा टू स्क्वायर। आया समझ में? अब यहाँ पे माइनस बी का क्यूब, तो क्या होगा टू क्यूब। आ रहा है समझ में आपको? अब यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे तो क्या होगा x cube minus four x square minus x plus one, अब यहाँ पे क्या होगा एक्स क्यूब, यहाँ पे क्या होगा थ्री टू जा सिक्स, तो क्या होगा माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, ये क्या होगा थ्री इंटू एक्स, तो थ्री एक्स टू स्क्वायर क्या होगा फोर, तो फोर थ्री जा क्या होगा ट्वेल्व, तो क्या होगा प्लस ट्वेल्व एक्स Minus two two cube क्या होगा? एट। अब ये सभी पूरी वैल्यू को कहाँ लेंगे हम? लेफ्ट हैंड साइड। तो क्या होगा यहाँ पे x cube minus four x square minus x plus one, ये इधर जाके क्या होगा? ये प्लस है माइनस होगा तो माइनस एक्स क्यूब, ये माइनस है तो उधर जाके क्या होगा? प्लस, तो प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर, ये प्लस है तो लेफ्ट हैंड साइड जाके क्या होगा? माइनस, तो क्या होगा? माइनस ट्वेल्व एक्स, ये माइनस है तो लेफ्ट हैंड साइड जाके क्या होगा? प्लस, तो क्या होगा? Plus eight equal to zero. आया समझ में आपको? तो यहाँ पे एक्स क्यूब है, plus x cube minus x cube cancel, minus four x और प्लस सिक्स एक्स, तो क्या होगा? प्लस टू एक्स स्क्वायर, क्या होगा? Plus two x square minus x और ये माइनस ट्वेल्व एक्स, तो माइनस माइनस क्या होगा? प्लस, तो वन प्लस ट्वेल्व क्या होगा? थर्टीन, तो क्या होगा? माइनस थर्टीन एक्स, ये प्लस वन और प्लस एट क्या होगा? Plus nine equal to zero, equal to क्या होगा हमारे पास? ज़ीरो। तो ये इक्वेशन मिली आपको। हम अगर हम इसको इसके साथ कंपेयर करेंगे किससे? A x square plus b x plus c, तो ये क्या है? Quadratic Equation है। तो क्या लिखेंगे? Hence, hence given equation is quadratic equation. आया समझ में? मतलब इस वीडियो लेक्चर में हमने क्या कवर किया? एक्सरसाइज 4.1 का Question वन, वन, वन का क्वेश्चन फाइव से लेके एट कवर किया, और मैंने पिछले वीडियो लेक्चर में कौन सा कवर किया था? Question वन से लेके फोर। अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे एक्सरसाइज।
बहुत बस तेरे बाजू कम।
ला।